हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं विधानसभा शेत्रों ओसिया भुपालगर और बिलाडवरा में चनावी सभाव को सम्बोधिप किया सर्व प्रतम प्रख्यात सच्चिया माता मंदिर के दर्शन किया इसके बाद यहां के खेल मैदान में हुई सभा में उन्नोंने कॉंगरेस पर ज़म्कर हमला बोला उनके हमले के केंद्र में पूरू मुख्यमंत्री अशोक गहलोथ थे राजे ने ओसिया शेत्र में किये गए कारे गिनाई साथ ही कॉंग्रेस को सामप्रदाइक पार्टी बताया उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ही भारत माता की जै नहीं बोलते सिर्फ 15 मिनिट के भाषन में उन्होंने केंद्र और राजे सरकार की योजनाई गिनाई साथ ही कमल के फूल की वोट अपील भी की उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ने वोटों का फाइदा लेने का काम किया कॉंग्रेस ने 50 साल का हिसाब नहीं दिया है साथ ही कॉंग्रेस को पचास सालों में गरीबों की याद नहीं आई उन्होंने कहा कि भाजपा ने महिलाओं को खुद के पैरों पर खड़े करने का काम किया है दुश्कन के मामले में नौ लोग फासी की सजा पा चुके हैं उन्होंने कहा कि ये जंता का चुनाव है और हम सब को विकास का रास्ता पकड़ना है इस दौरान भाजपा की ओर से प्रत्याशी और विधायब पहराराम सीओल ने खुद को गाव का देशी आदमी बताया और प्रतिद्वन्दवी उमीद्वार दिव्या मैदर्ना को अंग्रेज बताया उन्होंने कहा कि मैं तो गाव के भेश वाला हूँ हमेशा गाव में मिलता हूँ आगे और मौका मिला तो विकास में कोई कमी नहीं रखुँगा सीयन की पहली बार सभा ओसिया विधान सभा शेत्र के ओसिया कजबे के खेल मैदान पर सुभा ग्यारा बजे आयोजित होने वाली थी लेकिन दुपहर तक भीड कम होने के कारण यहां सभा देरी से शुरू हुई जनप्रतिनिती और पार्टी के कारेकरता आदी लोगों को सभा में भाग लेने की जुगत में नजर आये यहां सभा संपन होने के बाद भूपालगर के किसान सरकिल पंचायत समिती कार्याले के सामने हुई इसके बाद बिलाडा के जैदेव नगर बिजवाडिया रोड पर सभा हुई बतादे की चुनावी प्रचार के चलते कुछ दिन पहले पूर्व मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने जोदपुर सहित शेत्रों का दौरा कर लोगों को भूडावन देते हुए कॉंग्रेस के वोट देने की अपील की थी जोदपुर से जागुब टीवी के रिपोर्ट